नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन टीजीटी परीक्षा दो हज़ार इक्कीस नागरिक शास्त्र भाग छत्तीस में, और चैप्टर का नाम है राजनीतिक सिद्धांत टेन, यानी राजनीतिक सिद्धांत का ये दसवां भाग है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, लोकतंत्र ऐसी शासन पद्धति है जिसमें अंतिम सत्ता इनके हाथों में होती है। तो किनके हाथों में होती है, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। भीड़, जनता, राजनीतिक, लोक सेवा। यानी लोकतंत्र ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें अंतिम सत्ता इनके हाथों में होती है। किसके हाथों में? तो ये होती है जनता के हाथों में। आंसर हो जाएगा बी, जनता के हाथों में। यानी लोकतंत्र जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और प्लस तंत्र। किससे मिलकर बना है? लोक प्लस तंत्र से, जिसमें लोक का अर्थ होता है जनता और तंत्र का होता है शासन। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर दो है, लोकतंत्र का वास्तविक अर्थ है। तो लोकतंत्र का वास्तविक अर्थ क्या होता है? तो लोकतंत्र का वास्तविक अर्थ होता है केवल शासन का स्वरूप ही नहीं अपितु जीवन का माध्यम भी है लोकतंत्र। यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा डी सही है। क्वेश्चन नंबर तीन है, प्रजातंत्र का प्रकार जिसे भारत ने स्वीकार किया। तो प्रजातंत्र का जो प्रकार जिसे भारत ने स्वीकार किया किस प्रकार का, इसमें देखिए दिया है, संवैधानिक राजतंत्र का है कि वंशानुगत लोकतंत्र का है कि प्रजातांत्रिक राजतंत्र का है कि लोकतांत्रिक गणतंत्र का है। तो प्रजातंत्र का प्रकार जो है जिसे भारत ने स्वीकार किया है वो किस प्रकार का है? तो वो है लोकतांत्रिक गणतंत्र का। किस प्रकार का है? लोकतांत्रिक गणतंत्र का। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस विचारक ने प्रत्यक्ष प्रजातंत्र के स्थान पर प्रतिनिधित्वात्मक प्रजातंत्र का समर्थन किया? तो ये समर्थन किया था जिसका नाम है जे मेडिसिन। आंसर हो जाएगा डी, जे मेडिसिन।
क्वेश्चन नंबर पांच है, स्वस्थ लोकतंत्र के निर्माण में बाधा है। तो स्वस्थ लोकतंत्र के निर्माण में बाधा है, क्या बाधा है? तो ये बाधा है जिसका नाम है निरक्षरता एवं दूषित शिक्षा प्रणाली। आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर छह है, लोक कल्याणकारी सिद्धांत आधारित है। तो लोक कल्याणकारी सिद्धांत किस पर आधारित है? यहाँ पर देखिए दिया है ऑप्शन, कुलीन तंत्री सिद्धांत पर, लोकतांत्रिक सिद्धांत पर, अराजकतावादी सिद्धांत पर, मार्क्सवादी सिद्धांत पर। तो ये किस पर आधारित है लोकतांत्रिक कल्याणकारी सिद्धांत? तो ये आधारित है लोकतांत्रिक सिद्धांत पर। किस पर है? लोकतांत्रिक सिद्धांत पर। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से किसने लोकतंत्र को एक जीवन शैली के रूप में परिभाषित किया है? किसने जो है लोकतंत्र को एक जीवन शैली के रूप में परिभाषित किया है? तो लोकतंत्र को एक जीवन शैली के रूप में किसने प्रभावित किया है या परिभाषित किया है? तो वो क्या है? टीबी स्मिथ ने। आंसर हो जाएगा डी, टीबी स्मिथ ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, किसने कहा था सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार वास्तव में वैधानिक नहीं है? तो ये कहे थे किसने? तो ये कहे थे गिल क्राइस्ट ने। आंसर हो जाएगा ए, गिल क्राइस्ट ने। क्वेश्चन नंबर नौ है, पैरेटो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पैरेटो के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आंसर होगा सी, उसने साम्राज्यवाद की प्रशंसा की, यह कथन सही नहीं है। इसके अलावा वह जो है हड़ताल के अधिकार को अनुचित ठहराता है। उसने जो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सत्य की खोज के लिए उपयुक्त माना है। उसने अभिजन वर्ग में संचरण की बात की है, लेकिन उसने साम्राज्यवाद की प्रशंसा नहीं की। ये गलत है। आंसर इसमें होगा सी। क्वेश्चन नंबर दस है, लोकतंत्र में गुट तंत्र के लौह नियम का प्रतिपादन किसने किया था? यानी लोकतंत्र में जो है गुट तंत्र के लौह नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो लौह नियम का प्रतिपादन किए थे जिसका नाम है रॉबर्ट मिशेल्स। किसने किया था? रॉबर्ट मिशेल्स ने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन है। लोकतंत्र की यह परिभाषा किस विद्वान की है?
तो लोकतंत्र की ये परिभाषा जो है किस विद्वान की है? दिया है इसमें इस option Abraham Lincoln, doctor Beni Prasad, Ginsberg और गार्नर। तो इनका मतलब मानना है इस किसकी परिभाषा है, किस विद्वान ने परिभाषा दी है कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन है। तो ये परिभाषा है जिनका नाम है अब्राहम लिंकन का। आंसर हो जाएगा ए, अब्राहम लिंकन का। क्वेश्चन नंबर बारह है, किसने कहा लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भागीदार होता है? तो लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति भागीदार होता है, ये कहे थे सीले ने। आंसर हो जाएगा बी, सीले ने। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत मॉन्टेस्क्यू ने प्रतिपादित किया? तो कौन सा सिद्धांत है जो मॉन्टेस्क्यू ने प्रतिपादित किया था? तो उस सिद्धांत का नाम है शक्ति पृथक्करण। आंसर हो जाएगा बी, शक्ति पृथक्करण। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है? कौन जो है लोकतंत्र का आवश्यक अभिरक्षण नहीं है, आवश्यक अभिलक्षण नहीं है। तो लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, न्यायपालिका जवाबदेह होती है विधायिका के प्रति, ये अभिलक्षण नहीं है लोकतंत्र के लिए आवश्यक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, राजनीति समानता की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है, यह किसने कहा है? यानी राजनीति जो है समानता की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है, ये किस में है या किस पर कहा गया है? तो लोकतंत्र में है कि तानाशाही में है कि अल्पतंत्र में है कि अभिजात तंत्र में है? इसका आंसर हो जाएगा लोकतंत्र में। यानी राजनीति समानता की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है, यह लोकतंत्र में इसका उल्लेख मिलता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भाषण की स्वतंत्रता किस शासन के लिए आवश्यक है? भाषण की जो स्वतंत्रता है किस शासन के लिए आवश्यक है? तो लोकतंत्र के शासन के लिए जो है भाषण की स्वतंत्रता आवश्यक है। आंसर इसमें होगा ए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उदार लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण है कि, यानी उदार लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण है कि, क्या लक्षण है इसका? कि यह सभी व्यक्तियों को मतों के समान मानता है, यह सभी व्यक्तियों के मतों को समान मानता है।
क्वेश्चन नंबर अठारह है, राजनीतिक प्रतिनिधित्व सुनिश्चित किया जाता है। तो राजनीतिक प्रतिनिधित्व सुनिश्चित किया जाता है किससे किया जाता है? तो ये सुनिश्चित किया जाता है राजनीतिक दल होना चाहिए, इसके अलावा विधानपालिका और संविधान। आंसर इसमें सी सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से कौन सी दल पद्धति लोकतंत्र के स्थायित्व के लिए सबसे उपयुक्त है? कौन सी दल जो है पद्धति लोकतंत्र के स्थायित्व के लिए सबसे उपयुक्त है? तो उस दल का नाम बताना है जो लोकतंत्र के स्थायित्व के लिए सबसे उपयुक्त है। तो ये उपयुक्त है द्विदलीय की। आंसर हो जाएगा डी, द्विदलीय की। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से किस एक को आधुनिक लोकतंत्र में अदृश्य साम्राज्य कहा जाता है? किस एक को जो है आधुनिक लोकतंत्र में अदृश्य समाज कहा जाता है? तो अदृश्य समाज कहा जाता है, इसका नाम है दबाव समूह। यानी लोकतंत्र, आधुनिक लोकतंत्र जो है उसमें अदृश्य साम्राज्य कहा जाता है किसको? दबाव समूह को। आंसर होगा इसका बी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, लोकतंत्र में किसका प्रकार्य हित स्पंदन है? किसका जो है प्रकार्य हित स्पंदन है? तो यह है दबाव समूह का। आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र वाला देश है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र वाला देश कौन सा है? तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र वाला देश है जिसका नाम है स्विट्जरलैंड। आंसर हो जाएगा डी, स्विट्जरलैंड। क्वेश्चन नंबर तेईस है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में व्यवस्था रहती है कि यदि जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों या अधिकारियों का व्यवहार संतोषजनक न हो तो जनता उन्हें पद से हटाकर उनकी जगह नए प्रतिनिधि चुन सकती है। इस पद्धति को कहते हैं। तो इस पद्धति को क्या कहा जाता है? तो इस पद्धति को कहा जाता है प्रत्यावाहन। प्रत्यावाहन। आंसर हो जाएगा ए, प्रत्यावाहन। यह व्यवस्था स्विट्जरलैंड में है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, स्पष्ट लोकतंत्र की मर्जी यहाँ पाई जाती है। तो स्पष्ट लोकतंत्र की मर्जी जो है कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है स्विट्जरलैंड में। आंसर हो जाएगा ए, स्विट्जरलैंड में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में संवैधानिक राजतंत्र है?
तो किस देश में संवैधानिक राजतंत्र है? तो वह है ब्रिटेन में। आंसर हो जाएगा बी, ब्रिटेन में। ये लाज नहीं है, इसमें मिसप्रिंटिंग हुआ है। तो निम्न में से किस देश में संवैधानिक राजतंत्र है? तो वह है जिस देश का नाम है ब्रिटेन, यानी ब्रिटेन में संवैधानिक राजतंत्र है। और ब्रिटिश संसद में दो सदन है, एक हाउस ऑफ कॉमन्स, एक हाउस ऑफ लॉर्ड्स। और इसमें जो है हाउस ऑफ लॉर्ड्स अस्थायी सदन और उच्च सदन है, जिसके सदस्यों की नियुक्ति प्रधानमंत्री के सिफारिश पर किया जाता है, सिफारिश पर राजा करता है। और इस सदन में नब्बे परसेंट जो है वंशानुगत सदस्य होते हैं। राजा जो है औपचारिक प्रधान होता है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।